नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा चर्चा का विषय है contaminated blood scandal of United Kingdom. कल यानी कि मंडे ट्वेंटियथ मई 2024 को एक रिपोर्ट जो है इसको रिलीज किया गया है। एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कंडक्ट की गई थी इस blood scandal की, और अब लेटेस्ट खबर यह आ रही है कि यूके की सरकार को 12.70 बिलियन डॉलर्स कॉम्पनसेशन में हजारों इन्फेक्टेड लोगों को, पेशेंट्स को और उनके रिश्तेदारों को पे करने पड़ सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, NHS यानी कि यूके का जो एक सेटअप है मेडिकल सर्विसेज का, स्टेट फंडेड है, सरकारी है, नेशनल हेल्थ सर्विस जिसका शॉर्ट फॉर्म है NHS, उसके पूरे इतिहास को अगर आप देखेंगे देन यू विल फाइंड कि ये जो contaminated blood scandal है, this is one of the deadliest treatment disasters. मेरा नाम है Prashant Mavani, you watching Study Glows. तो dear friends, let's go through the entire history of this contaminated blood scandal. इसमें हम NHS क्या है उसको भी देखेंगे, इसके साथ साथ ये कैसे इतनी बड़ी गलती हो गई, सरकार का क्या रिएक्शन रहा, अभी तक क्या क्या चीजें हुई हैं, सारी चीजों को आज हम देखने वाले हैं। Let's start with the latest statements. UK के चांसलर ऑफ द एक्सचेकर, जिनको आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इनका नाम है जेरेमी हंट। उनके शब्द ये रहे हैं, उनका कहना यह है कि उनके पूरे जीवन का अभी तक का वर्स्ट अगर कोई scandal उन्होंने देखा है तो दैट इज दिस वन। उन्होंने कहा कि लोगों का पूरा अधिकार है, जो परिवार के लोग हैं उनका पूरा अधिकार है कि उनके अंदर इतना बड़ा गुस्सा हो, क्यों ना हो, क्योंकि कितनी जनरेशंस जो पॉलिटिशियंस की हैं वो आकर चली गई। और उन्होंने कहा कि उसमें मैं भी शामिल हूं कि अभी तक इस इतने बड़े scandal को हम एड्रेस नहीं कर पाए, लोगों को न्याय नहीं दे पाए। ऋषि सुनाक जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं वो ऑफिशियल एपोलॉजी इश्यू करने वाले हैं। ऑफिशियल एपोलॉजी का मतलब यह है कि अब यूके की सरकार जो है वो इस बात को मानेगी कि सरकार की वजह से, सरकार की गलती की वजह से, सरकार ने जो लापरवाही बरती उसकी वजह से इतने सारे लोग जो हैं वो प्रभावित हुए। और आज यानी कि ट्यूसडे की बात है जब कॉम्पनसेशन पैकेज जो है उसको भी अनाउंस किया जाएगा। 2017 में उस समय पर यूके की प्राइम मिनिस्टर थेरेसा मे हुआ करती थी और आज से 6 साल पहले 2017 में ये जो scandal है उसकी इंक्वायरी को लॉन्च किया गया। डोंट वरी, आज हम ये जो scandal है उसके पूरे इतिहास को देखने वाले हैं। ये जो scandal है ये कब हुआ था? 1970s और 80s में हुआ था। और उस समय पर जो लोग थे उनको कुछ डिजीजेस हुए थे, तो उनको जब blood की आवश्यकता थी तो उनको infected blood products जो हैं वो दिए गए और इसकी वजह से यह बताया जाता है कि 3000 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हुई और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कॉम्प्लिकेशंस जो है वो 2019 तक देखने को मिले थे।
डियर फ्रेंड्स, अक्टूबर 2019 में ब्रिटिश अथॉरिटीज ने इंटरिम पेमेंट भी इश्यू किया था कुछ एक लाख पाउंड का। और ये चीजें जो हैं ये बेसिक स्ट्रक्चर है अभी तक की जो हमारी डिस्कशन है उसका। सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि what NHS is all about. तो इसका फुल फॉर्म है नेशनल हेल्थ सर्विस। 1946 में नेशनल हेल्थ सर्विस एक्ट के तहत इसको एस्टैब्लिश किया गया और बाद में कुछ और लॉज आए 1948 तक, कुछ लेजिस्लेशंस आए और इसको रिफाइन करके फिर NHS जो है उसको पूरा एस्टैब्लिश और सेटअप किया गया। NHS जो है ये सरकारी हेल्थ सेक्टर है आप समझ लीजिए, या फिर सरकारी हॉस्पिटल्स हैं यूके की, क्लिनिक्स एंड हॉस्पिटल्स, और इसमें यूके की एंटायर पॉपुलेशन जो है उसको कवर किया जाता है। फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो आपको ट्रीटमेंट भी मिलती है और इनिशियल चेकअप्स और ये सारी चीजें जो हैं वो फ्री में मिलती हैं। दवाइयों में भी ऐसा है कि कुछ सीनियर सिटीजन्स, बच्चों के लिए कुछ दवाइयां जो है वो फ्री रहती हैं, एडल्ट्स जो है, वर्किंग एडल्ट्स जो है तो उनको फिर दवाइयों का पैसे जो है वो पे करने पड़ते हैं। लेकिन जनरली स्पीकिंग आप समझ लीजिए कि चीजें जो हैं वो NHS के द्वारा जो सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं दैट इज एंटायरली फ्री। कुछ सर्टेन केसेस में आपको मिनिमम चार्जेस जो है वो पे करने पड़ते हैं। NHS जो है वो चार जगहों पर चार सर्विसेज में डिवाइडेड है। एक है NHS in England, NHS in Scotland, NHS Wales and health and social care in Northern Ireland. दोस्तों यूके की जब हम बात करते हैं तो ऑफकोर्स ये चीज आपको समझनी है, द यूनाइटेड किंगडम जिसको हम कहते हैं, यूके जो कहते हैं। First of all let me thank Nations Online Project for this interesting map. तो आई वाज टॉकिंग अबाउट कि जब हम यूके कहते हैं यूनाइटेड किंगडम, तो इसमें आप समझ लीजिए चार किंगडम जो है वो मिलकर एक देश बनाते हैं। तो इसमें इंग्लैंड है, वेल्स है, वेल्स का कैपिटल है Cardiff, and then you have heard about Scotland, काफी फेमस है हमारे देश में, तो एडिनबरा इसका कैपिटल है। और आयरलैंड की अगर हम बात करें तो एक अलग देश है, इसका नाम है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, तो इसका कैपिटल है डबलिन। और जो यूके का पार्ट है उसका नाम है नॉर्दर्न आयरलैंड और इसका कैपिटल है बेलफास्ट। लेकिन यूके ये चारों जो किंगडम है उसका कैपिटल कौन सा है? लंदन। ठीक है, तो दैट्स द रीजन कि ये जो NHS है वो चार ऐसे किंगडम्स में डिवाइडेड है, England, Scotland, Wales and Northern Ireland. ये कुछ बेसिक चीजें हैं। नाउ डियर फ्रेंड्स, NHS के साथ जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। ये फिफ्थ लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है दुनिया में, largest non military public organisation है और इसकी मार्केट पर काफी ज्यादा इंपैक्ट रहती है। एज यू कैन इमेजिन कि इतने सारे लोगों को ये सेवा प्रदान करता है, इतने सारे लोग इसमें जॉब करते हैं और नॉन मिलिट्री पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन में ये दुनिया का सबसे बड़ा है। मेडिकल सर्विसेज की बात करें तो जनरल प्रैक्टिशनर से लेकर डेंटल सर्विसेज, अगर आपको लेट्स से छोटा बड़ा बुखार है, कुछ भी आपको होता है, तो हम जैसे हमारे देश में कैसा है कि कोई भी हमारे एरिया के अंदर कोई प्राइवेट डॉक्टर है, एमबीबीएस है, तो उसके पास पहले जाते हैं, इजंट इट? वहां पर क्या है कि आपके एरिया के अंदर, हर एक एरिया के अंदर ऐसी जीपी होती है, जीपी यानी कि जनरल प्रैक्टिशनर होते हैं, तो आप उनकी क्लिनिक में जाएंगे, totally it's free of cost, appointment book करवा सकते हैं आप वहां पर जाकर, डिजिटल बोर्ड्स में जाकर अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं, आपको डिटेल्स अपनी डाल देनी है, थिंग्स लाइक दैट। तो ये प्राइमरी हेल्थ केयर सेक्टर का पार्ट है।
और डेंटल सर्विसेज भी इसमें आ जाती हैं। Then you have hospital and specialist service, अगर आपको कोई ट्रीटमेंट चाहिए सेकेंडरी या फिर tertiary, and then you have local health authority services. तो मेडिकल सर्विसेज जो है वो ब्रॉडली तीन ब्रांचेस में डिवाइडेड है। That's what means, ये ब्रीफली NHS के साथ जुड़ी हुई चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। अब ये contaminated blood scandal को समझते हैं दोस्तों। 1970s और 80s में कुछ लोगों को haemophilia हो गया था। तो इसमें क्या था, उनका जो blood है वो क्लॉट होने लगा था, it's a blood clotting disorder. तो उनको जो नया blood चाहिए था, अब ये जो blood है जो डोनेशन में या फिर जो blood खरीदा जाता था वो उन लोगों का blood था जिनको ऑलरेडी HIV इन्फेक्शन था या फिर हेपेटाइटिस था। अब ये जो tainted blood है, ये कई बार ऐसा होता था कि कोई चाइल्ड डिलीवरी के बाद अगर माता को blood की जरूरत है या फिर कोई सर्जरी एक्सीडेंट हो गया तो किसी को blood की जरूरत है, तो उनको भी इसी प्रकार का blood जो है वो 70s और 80s में NHS के तहत मिला है। उस समय पर एक Factor VIII करके एक नई ट्रीटमेंट आई थी haemophilia के लिए, और ये जो नई ट्रीटमेंट है इसको वंडर ड्रग माना जाता था कि जो क्लासिकल haemophilia है और इसी के साथ जो von Willebrand syndrome, von Willebrand syndrome जो है उसमें क्या होता है कि आपका blood जो है वो क्लॉट नहीं हो पाता। अगर आपको कुछ चोट लग गई, राइट, let's say आपका खून बह रहा है, तो ऑटोमेटिकली जैसे हमारे blood क्लॉट हो जाता है और वहां पर रिपेयरिंग का काम स्टार्ट हो जाता है, तो ये वॉन विलब्रांड सिंड्रोम में ऐसा नहीं होता है। तो इसको ट्रीट करने के लिए Factor VIII नाम की एक नई ट्रीटमेंट आई थी और इसको वंडर ड्रग माना जाता था। अब ये जो Factor VIII है इसका नेचर ऐसा रहता था कि अगर इसमें एक व्यक्ति को भी इंफेक्शन हो गया तो फिर बहुत सारे लोगों को पूरा जो बैच है, बैच ऑफ प्रोटीन जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाते थे। अब ये जो blood है ये यूके यूएसए से इंपोर्ट करता था, और खास करके वे लोग जो ड्रग्स और ये सारी चीजें लेते हैं, जो प्रिजनर्स हैं, जो जेल में बंद है, अगर वो कुछ पैसा कमाना चाहते हैं तो वो अपना blood बेच सकते थे डोनेशन के माध्यम से। तो ऐसे लोगों से blood जो है वो यूके इंपोर्ट करता था। The independent नाम का एक न्यूज़पेपर है यूके का, काफी फेमस है, और इस न्यूज़पेपर का रिपोर्ट यह कहता है कि nearly two thirds of those who were infected with HIV later died of AIDS related illnesses and an unknown number transferred HIV to their partners. ये blood उनको मिला, उसके बाद बहुत सारे लोगों को HIV होने लगा क्योंकि उनको पता नहीं था। फिर अपने पार्टनर जो हैं तो उनको भी, उनको भी ये लोग जो है वो HIV से इन्फेक्टेड, तो बहुत सारे लोग जो हैं वो इसकी वजह से प्रभावित हुए। और रिपोर्ट ये भी कहता है कि समवेयर अराउंड 2400 से लेकर 5000 जितने रिसिपिएंट्स जो हैं उनको hepatitis C हो गया, और इसके सिम्टम्स जो है वो कई सालों के बाद पता चलते हैं। तो राइट आंकड़ा जो है वो आज भी यूके की सरकार के पास नहीं है। तो एक बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई। बीबीसी न्यूज का रिपोर्ट यह कहता है कि कुछ 2 साल के जो छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, उनको भी इस प्रकार का blood जो है वो दिया जाता था। और डॉक्यूमेंट्स ये कहते हैं कि अनसेफ क्लिनिकल टेस्टिंग होती थी, परिवारजनों ने कंसेंट नहीं किया है, उसके बावजूद भी बच्चों को ऐसी टेस्टिंग में इन्वॉल्व किया जाता था। सर्वाइवर्स ने यह कहा कि हमें गिनी पिग की तरह ट्रीट किया जाता था। और डॉक्यूमेंट्स ये रिवील करते हैं कि doctors को पता रहता था कि ये जो blood है ये कंटामिनेटेड है, उसके बाद भी उसका इस्तेमाल जो है वो सरकार या फिर doctors जो है वो करते थे।
ब्रिटिश government ने 1973 तक ये सारी चीजें जो हैं वो उसको उतना कोई खास मीन्स इन्वेस्टिगेशन से ये पता चला है कि British government in 1973 knew about the trials, उनको पता था कि ये सारी चीजें हो रही थी, लेकिन सरकार जो है वो ये सारी चीजों को नजरअंदाज कर रही थी। फिर जब ये चीजें सामने आने लगी, केसेस सामने आने लगे, तो फिर सरकार का जो रिएक्शन रहा वो काफी स्ट्रेंज रहा। 1985 तक ये चीजें थी कि HIV वायरस को मारने के लिए जो blood products हैं, Factor VIII के जो प्रोडक्ट्स हैं, तो उनको हीट ट्रीटमेंट दी जाती थी। ये 85 तक यूके में नहीं होता था। 1991 तक ऐसा होता था कि जो blood डोनेशन में आता था तो उसको hepatitis C के लिए स्क्रीन नहीं किया जाता था। ऐसे ही blood आ गया और आपने blood जो है वो दे दिया, आपने HIV की ट्रीटमेंट की लेकिन आपने hepatitis C को बाईपास कर दिया। एविडेंस ने यह भी बताया कि क्योंकि खर्च इसमें होता था, फाइनेंशियल कंसिडरेशंस की वजह से सरकार जो है वो इन सारी चीजों को ब्रिटिश government जो है वो नजरअंदाज करती थी। और ऐसा नहीं था कि ब्रिटिश government को इसके बारे में पता नहीं था। 53 में WHO ने ये वार्निंग दी थी कि इस प्रकार के जो, जो आप प्लाज्मा प्रोडक्ट्स जो हैं उनको पुल कर रहे हैं, मास पुलिंग चल रहा है, तो इससे हेपेटाइटिस का रिस्क काफी ज्यादा बढ़ जाता है। 1974 में यूएन की एजेंसी ने ब्रिटिश government को यह वार्न किया था कि भाई आप यूएसए से blood इंपोर्ट करना बंद कर दीजिए। 1983 में लैंसेट और WHO ने कहा था कि ये डोनेटेड प्लाज्मा जो है उसके साथ बहुत सारे रिस्क एसोसिएटेड हैं। तो दोस्तों अभी तक ये सारी चीजें जो हैं वो हुई। लेट 1980s में विक्टिम्स और उनके परिवारजनों ने फिर कॉम्पनसेशन की डिमांड करना स्टार्ट की। उस समय पर government ने फिर कुछ समय के बाद एक यू नो चैरिटी की स्थापना की, लेकिन सरकार ने इस बात को एडमिट नहीं किया कि यहां पर सरकार की यू नो इन्वॉल्वमेंट था या फिर सरकार जो है उसकी ब्लाइंड आई की वजह से सरकार ने इन चीजों को नजरअंदाज किया, इसकी वजह से इस प्रकार की चीजें हुई हैं। 2017 में जाकर उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थे थेरेसा मे, उन्होंने कहा कि an appalling tragedy which should simply never have happened that took place in the history of NHS। उन्होंने इस scandal को डिस्क्राइब इस प्रकार से किया। सो यू कैन इमेजिन के 70s और 80s में जो गलतियां हुई उनको इतने दशक लग गए, तब जाकर सरकार जो है वो फाइनली इन चीजों को एडमिट करते हैं, which is a good thing anyways I would say कि थेरेसा मे उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थे उनकी सरकार ने एक अच्छा स्टैंड लिया कि मींस फाइनली उन्होंने एज ए government एडमिट तो किया कि इस प्रकार की अनफॉर्चुनेट ट्रेजेडी जो है वो सरकार की गलतियां जो है उसकी वजह से हजारों लोग जो है वो यूके में प्रभावित हुए। Remember we are talking about a very developed nation, और NHS जो है ना उसको पूरी दुनिया में पब्लिक हेल्थ सेक्टर का एक रोल मॉडल माना जाता है। ऐसे बड़े इंस्टीट्यूशन में इस प्रकार की गलतियां हुई, government ने इतने लंबे समय तक नजरअंदाज किया और फाइनली फरवरी 2018 में सरकार ने यह डिसाइड किया कि सर ब्रायन लैंगस्टाफ जो हैं, जो यूके की हाई कोर्ट के फॉर्मर जज हैं, वो इस इंक्वायरी को हेड करेंगे, चेयर करेंगे। और अब एज you know के एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी का रिपोर्ट जो है वो रिलीज हो चुका है। आज कॉम्पनसेशन के साथ जुड़ी हुई डिटेल्स जो हैं वो ब्रिटिश government लॉन्च करेगी। सो, इस प्रकार की चीजें जो हैं वो हमें ये सिखाती हैं कि आने वाले भविष्य के अंदर डेवलपिंग देश जैसे कि हमारा देश भारत है, तो इनके लिए, हमारे देश के लिए ये एक बहुत बड़ा केस स्टडी है कि कैसे रिसोर्सेस होने से सारी चीजें सॉर्ट आउट नहीं हो जाती। When it comes to medical sector हमें कॉन्स्टेंटली विजिल रहना पड़ेगा। We have to make sure कि इस प्रकार की गलतियां जो हैं, जो चीजें यूके में हुई, ये चीजों से हमारे देश को एक बहुत बड़ा लेसन जो है वो डेफिनेटली सीखना ही चाहिए। So that's basically everything in today's discussion, my dear friends. Uh, right, uh, this is Prashant Mavani. I'm signing off for now. जाने से पहले uh, बहुत ही quickly I would like to remind all of you कि मैंने कोर्स डिजाइन किया है। इस कोर्स का नाम है Limitless Leadership. It is available on Study Glows website. Do check out our website. ये जो video है इसके कमेंट सेक्शन में आपको हमारे वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी। Do check it out. आपको इस पर दूसरे भी कोर्सेज मिलेंगे। And do check out my YouTube channel that is Curiously Education. Thank you very much for your love and support. Do share this video with other students. God bless you all. Jai Hind.